नमसकार बहुत स्वागई थे अपका आप देख रहे हैं ग्रेंट धर्मा सनमाल आसाड मास की पूर्णीमा ती थी जिसे हम गुरू पूर्रीमा भी कहते हैं गुरू पूर्णीमा के दिन ब्यक्ति अपने गुरू जनों की पूजा करता है या फिर उनका आदर सम्मान करता है लेकिन अगर आपने गुरु दक आपके गुरु नहीं है या आपने गुरु दिच्छा नहीं ली है तब ऐसे में आप भगवान सीव को अपना गुरु मान कर उनकी अर्चना कर सकते हैं मात करने के लिए इस दिन बहुत सारे प्रियोग किये जाते हैं जले जानते हैं बिस्टार से पीपल के ब्रिक्ष में भी जो हाँ पर मालक्षमी का निवास अस्थान होता है खासकर पुणिमाती थी के दिन सुबह सुबह उठकर एक लोटा जल में आप मीठी वस्तू और एक चुटकी अक्षत यानि चावल और थोड़ा सा दूट लेकर पीपल के पेड़ में अरपित कर दे तो ऐसा करने से मालक्षमी आपके साथ आपके घर आती है ऐसा हमारा सास्तर कहता है वैसे इस पूर्णम की साम पती पतनी मिलकर अगर चंद्रमा को जल में दूद मिस्रित करके अरद दे तो दामपत्य जीवन में प्रेम बढ़ता है और अगर आप चंद्रमा को कच्चे दूद में चीनी चावल मिलाकर अरद दे और चंद्रमा का मंत जब करे सबसे पहला तो अपने घर के मुख्य दरवाजे पर थोड़ा सा आपको एक कारे करना है चावल को आधाए घंटा तक भीगो लें पानी में उसके बाद इस चावल को पीस कर पेस्ट बना लें इसमें एक चुटकी हल्दी मिलाकर घर के मुख्य दरवाजे पर बाहर की तरफ से सुमंगल परतीक चिन्ह बनाईए जैसे की स्वस्तिक है इसका निसान बनाईए आप चौकट में उपर बीच और बीच भी बना सकते हैं और दोनों तरफ भी बना सकते हैं लेकिन इस स्वस्तिक के निसान के दोनों तरफ दो खड़ी रेखाएं जरूर डालिएगा दूसरा उपाय है कि आप इस दिन जल में एक चुटकी हल्दी डाल कर पूरे घर में छिड़का जरूर करें क्योंकि इस सकायत मक उड़जा आती रहती है घर के मुख्य दरवाजे पर जब आप बंदन बार लगाएंगे तो आम या असे के पत्तों का ही लगाईएगा और पुरान बंदन बार हटा दीजिएगा जो आपने एकादसी तिथी पर लगाया था क्योंकि पुनिमा तिथी के दिन नया बंदन बार लगाया जाएगा और साथ ही साथ घर के मुख्य दरवाजे पर सुब मंगल परती चिन बनाने के साथ आप एक बरतन में थोरा सा जल भरें उसमें आप चाहें तो मिट्टी का पात्र या लोटा बेगर ले सकते हैं कटुरा भी ले सकते हैं गड़ा बरतन हो जल भर कर उसमें फूलों की पंखुरी रखकर अपने घर के अंदर मुख्य दरवाजे के अंदर दाहिने तरफ आप घर से बाहर निकलेंगे तो आपका दाहिना हाथ जो होगा उस तरफ ये पात्र रखने और अगले दिन किसी पौधे में डाल दीजेगा घर की तमाम परिस के सभी लोगों के कुंग कुंग या रोली लगाकर तिलग कर ले और फिर उसके उपर चावल जिपका दे तो आपका कुंडली का चंद्रमा भी बहतर होता है और जीवन में धीरे-धीरे समस्यां समाप्त होने लगती है तो ये प्रियोग भी आप इस दिन से लगातार कुछ दिनों तक करें वैसे लाइफ टाइम भी कर सकते हैं अब धन प्राप्ति के योग नहीं बन पा रहे जीवन में मुस्किले जादा है परिसानिया जादा है आप चाहते हैं कि धन भी आए ठीके भी घर की दरिता दूर हो जाए नकात्मक उड़ जाए चली जाए इसके लिए आपको चाहिए होगा थोड़ा सा चावल थोड़ा सा मतलब आप 11 दाने भी ले सकते हैं या एक चुटकी ले सकते हैं एक मुठी भी ले सकते हैं और इस चावल को हल्दी से कलर कर ले और इसको लाल कपड़े में बांध कर अपने धन के अस्थान पर रगदे मां को अर्पित करने के बाद धन बढ़ता जाएगा बहुत सिंबल सा प्रियोग है लेकिन जब आप हल्दी यानि गुरू और चावल यानि चंद्रमा दोनों का मिलन हो जाएगा तो क्या होगा यहां पर राजयोग बनेगा और यह राजयोग आपके जीवन में हर जो समस्याएं हैं परिस् देते हैं और इस बार की जो पुर्णिमा है वो चुकि बहुत ही दुलब सुभ योगों में आ रही है तो चावल का छोटा छोटा प्रियोग करके जीवन की मुस्किलों से बचा जा सकता है बाहर निकला जा सकता है एक छोटा सा काम करें आपको चाहिए होगा थोड़ा सा च जल जरूर अरपीद करना चाहिए और एक मुठी चावल सिवलिंग के ऊपर अरपीद कर दें फिर अपने जीवन की समस्या को बोलिए लेकिन चावल को पहले से ही चुनकर रख लीजिएगा तुटा पुटा वर ना हो इस बात का ध्यान रखिएगा और जब आप सिवलिंग पर चावल अरपीद कर देते हैं तो जीवन की समस्या समाथ हो जाती है अगर आप ज्यादा अरपीद करना चाहते हैं तो लेकर तो जाहिए एक सबाकिलो ले जा सकते हैं लेकिन चढ़ाना एक ही मुठी है बाकी का वही मंदिर में छोड़ दें या पर किसी गरीब को दें ल ही तब जब आप चुकि इस पुर्णिमा के दिन खीर बनाया जाता है तो खीर बनाएंगे तो फिर थोड़ा सा आप कवों को भी दीजिएगा इससे क्या होता है आपके जीवन की जो सनी समंदी बाद हाएं हैं वह समाफ्थ हो जाती है तो यह प्रियोग आप सिंपल तरीके कारे रूख जाते हैं सफलता ही नहीं मिलती और मालक्षमी को प्रसंद करने के लिए आप सुमुर्थ में या पुर्णिमा के दिन आप एक छोटा सा काम कर लें तो मालक्षमी की क्रिपाब भी बरस दी है और कुंदली में जो चंद्रमा बैठा है वो भी सुप्फल देने ल है तो चंद्रमा को करने के लिए लिए माह से मुट्ची कैबले और वह प्रसमाल के रख रहे करीब एक साल या जाएग नहीं तो तो आप फिर अगले साल इसी पुर्णी मा के दिन इसको फिर से आप पिछले बारा चावल किसी नदी ताला में डाल दीजिएगा और फ्रेस ले लेजिएगा मा के हाथों से अगर आप चाहते हैं कि धन की बरकत होती रहें मुस्किलें कभी परिसान न करें तेक सिंपल सा काम करें आपको चाहिए होगा चावल और ये चावल के साथ आपको चाहिए दूरवा घास ज्यादा नहीं एक दो ले लिजिएगा एक लाल कपड़ा एक मिट्टी की छोटी सी ब मालक्ष्मी की जब आप पूजा करते हैं उस समय इस चावल को मालक्ष्मी को अर्पित करें या वहीं पर रखें और फिर ओम स्रिंग श्रियायनमह का मंत्र बोलते वे इस मिट्टी के पात्र में चावल डाल दें उसमें दुर्वा घास और सिका भी डाल दें मुख पर लाल कपड़ा लाल कलावे से बांदे अब इसको उठाकर आप छोटा सा पात्रे लेना है ज्यादा बड़ा नहीं लेना आप इसको अपने घर के उत्तर पस्चिन दिसा में रख दें आपके जीवन में धन की कमी नहीं होगी और इसको आप अगले साल इसी दिन इसी पुर्णिमा को चेंज कीजेगा पिछला वाला आप किसी भी नदी ताला में डाल दीजेगा और फ्रेस भर लीजेगा आप चाहें तो उसी मिट्टी का पात्र का भी प्रियोग कर सकते हैं कोई दिकत नहीं है बहुत सिंपल प्रियोग है लेकिन इस प्रियोग को करने से खुसियां भी आ पूरा फल मिलता है बहुत सिंपल है और जब दीपक जलाते हैं घर में पूजा पाट करते हैं तो दीपक के नीचे भी आप चावल एक चुटकी रखकर ही उस पर दीपक रखे तो पूजा का पूरा फल भी आपको मिलेगा अब पुर्णिमा तिथी है एक छोटा सा काम में अपने हाथों से एक मुठी चावल या दोनों हाथों से मिलकर मिलाकर आप डाल दे और कहें कि हैं मेरे दुर्भागे मैं तुझे यहीं छोड़े जा रहा हूं बिना पीछे मुड़े घर आ जाए जीवन की मुस्किले समापत होगी दुर्भागे भी पीछा छोड़ दे अब इस लोटे को घर से जल भर कर लेके जाना है ले जाकर किसी भी बट ब्रिक्ष जिसको हम बरगत का पौधा कहते हैं उसके नीचे बटकेसर महादेव का नाम लेकर डाल दीजिए कर्ज से मुक्ति मिल जाएगी करके देखें वैसे इस दिन पंच्छियों को दाना डालने का भी धान है आप चाहें तो किसी भी ब्रिक्ष के नीचे चावल थोरा सा डाल सकते हैं अब धान भी डाल सकते हैं पक्छियों के निमेत लेकिन चछत पर मट डालिएगा वरना अगर कभूतर आ गया तो मुस्किल में पढ़ जाएगे धन्यवाद हम फिर मिलेंगे